है डारिक्टियों इसको बताएगा ठीक है एक तीछरब को ले लेती है अभी आप लोगों को साइमेंट मिला है कुछ कंसे करना है ड्राइप से ग्राफ इस नहीं करना है हाँ यह भी पोस्ट की अखॉर्डिंग कलर भी होता है याद रखना ठीक है तो हमने इस्ट्रक्शन दिया गाइड लाइन्स दिया तो यह क्या हो गया हमारा डारेक्टिंग हो गया का सब्वेक्वशन को कैसे घॉसर को कैसे बनाना समझाया सब्सक्राइब कर दिया कि आपको यह करना यह बता भी दिया लेकिन अभी हमने उनको क्या क्या है डारेक्शन नहीं दिया सब्सक्राइब करना है कि इस काम को आपको कैसे करना है जैसे अभी आप लोग यह बैटे हो अपनी मर्जी साके बैठ गए जब हम आपको बोलेंगे आप यहां बैठी आपका इस प्लास में इस पेपर का एक देना है अगर आमने सिरा बताएंगे कि ऐसे से कोश्चन आप अपने प्रंट से इक्जाम देने भी श्टूइट्ट जाते हैं तो उनको पहले सारे इस्ट्रक्शन पढ़ने बोला जाता है कि आप पहले इस्ट्रक्शन पढ़ों कि आपको कुछ भी थोड़ी बोलते हैं, बोलो क्या बोले थो ये एक मीनिंग हो गया, क्या मीनिंग है? डारेक्टिंग रिपर टु गिविंग इस्टक्षन, गाइडिंग एंड डिस्क्राइब समान फॉर्द वर्ट एक और मीनिंग है, इन सिंपल वर्ट, वी कैन से देट, डारेक्टिंग इस देट, फॉंक्षन ओफ मैनेजमेंट विच प्रोवाइड दा वे एंड तैल दा प्रोडूसर तू भी वर्ट, अब देखो यहां पर क्या बताये गया है, जो ये सिंपल वर्ट है, ठीक है इसा, क्य मतलब है, इन सिंपल वर्ट, इन सिंपल वर्ड वी कैन से देट, डारेक्टिंग पीनर, क्चैवर टारेक्टिंग इसांस्वाइड लाना बता। कि आपको इस प्रोडेक्ट को कैसे लॉंच करना है या कैसे प्रोड्यूस करना है यह सारत ही हमको कौन बताएगा हमा डारेक्ट जो भी हो डारेक्टर लो प्रोड्यूसर हो या पर्सोनेल को तो वही बताएगा ना जो सूपरवाइजर होगा वह किसको डारेक्टन देगा लेबर्स को देगा और सूपरवाइजर को कौन देगा उसको और होगा जो डारेक्टर है टॉप लेवल में जोगा वो देगा यह हमको यही चीज कंटीनिव फॉलो करना है ठीक है दो मिनिंग हो गया है बहुत सिंपल में उसके बाद यहां बताएगा है दा वर्ड डारेक्टन इसके बाद आपका नेक्ट मिनिंग डारेक्टिंग इस प्रोसेश डारेक्टिंग क्या है एक प्रोसेश है वीच इस परफॉर्म आफ्टर स्टाफिंग इस प्र गिविंग इस्ट्रक्शन एंड ये अपने आपने के सकति कुसे लिए आफ्टर यानी स्टापिंग करने के बाद हमारा चार्ट आम रहेगा डारेक्टिंग का रहेगा इसे लिखोगे अगर प्रोड़क्टिंग बता है तो कि परस्ट मिनिंग क्या लिखोगे अगर बोला जा रहा है तो क्या लिखोगे फर्स्ट मिनिंग डारेक्टिंग रिफर्टो गिविंग इस्ट्रक्शन गाइडिंग एंड डिस्क्राइब सम ओन फॉर्दा वर्ट बहुत अच्छा है दोई लाइन का मीनिंग है अगर आपको पूछा जाता है वन वर्ट में तो इस मीनिंग को आप लिख सकते हो फॉर इग्जाम्पल स्टीचर्स का दे सकते हो इससे बैटर है जो मैं बता रही है मिन डारेक्टिंग रीफर लिख लो अगर लिख रहे हो तो डारेक्टिंग रीफर तो गिविंग इस्ट्रक्शन और कल मैं पूछूंगी सट्रेडे को जब आओगे उसके बाद स्टाफिंग सभी को वन वर्ट के कोश्चन में दूंगी एनिफाइट उसको लिख के बताओगे मुझे अधियो पिपर में पिपर अभी कहां हो रहा है पिपर लिखो डारेक्टिंग रीफर तो गिविंग इस्ट्रक्शन directing refers to giving instruction guiding and guiding and giving instruction comma guiding and describing and describing from on for the work कि के बहुत अच्छा मीनिंग है इसका दोई लाइन में जिसको आप याद करके बता सकते हो अगर आपको पूछा जाता वाट इस डारेक्टिंग हो गया साम ओन पॉर्दा वर्ड ठीक है याद हो गया देखो अभी एकी लाइन का है बहुत अच्छे से अंसर है अगर पूछा जाता है वाट इस डारेक्टिंग या वाट इस डारेक्टिंग क्या लिखोंगे बताओ ठीक है याद हो गया बहुत अच्छा दो इस डारेक्टिंग For example, our teacher directing his student, directing his student to complete an assignment. To complete an assignment. ठीक है, meaning हम बता सकते हैं, कि directing refer to giving instruction, guiding and describing someone for the work. For example, our teacher directing his student to complete an assignment. ठीक है, बहुत easy है, one mask में लिख सकते हैं. ये example के लिए कि teachers अगर आपको assignment दे रही, तो कैसे guide करेगी, कैसे instruction देगी, directing करेगी. और second meaning है, आपका in simple words, in simple words, we can say, we can say, we can say, that directing is that function of management function of management which provides which provides the way and the way and tell the producer tell the processor to do the work क्या है इसका प्रोसेजर आप देखो, management का important function आई है, अगर आपको पूछा जाता है कि, mention the five function पूछा जाता है, management का, write the function of management, तो हम अराम से बताए हैं, one-one line के, अगर five marks में भी आता है, तो हम five function बताए हैं, easy way में, फर्स, planning का meaning बता दोगे, second आपको organizing है, third staffing है, fourth directing है, और five आपका controlling है, ये five function है, अब एक-एक को आप उसका meaning बता दो, सभी का meaning और examples बता दो, organizing को, long question में बताने बोलेगा, organizing को बोलेगा, तरिफ organizing को आपको बोलेगा, लेकिन, अगर अच्छे number चाहिए, तो हर एक कीज़ को draw करके बनाना सीखो, कैसे draw जैसे है, हमने correct इस टीक ही लिखा, पूरे five names लिख दिये, आप उस five name को अच्छे से draw भी कर सकते हो न, one marks two जैसे भी है, समझ आगे, इसमें क्या बोल रहा है, कि एक simple word, we can say that directing is the function of management, which provide the way, मतलब किस way में आपको करना है, tell the procedure, मतलब आपका जो प्रोसेसर है work का कैसे करना है, clear, ये दो meaning अच्छे से आप हुजएगा, उसके बाद मैंने बताया था nature, feature और correct इस टिक, दोनों क्या है, तीनो, same है, क्या होता है, nature means क्या होता है, अगर हमको directing का nature बताना है, हाँ, nature, feature और correct इस्टिक, क्या होता है, nature means, हाँ, मतलब हमको directing का सौभा, यालि की nature बताना है, feature means भी वही है, कैसे feature और correct इस्टिक, मतलब उसकी quality बताना है, तीनों का meaning वही होगा, ठीक है, यहाँ पे nature and characteristic डियाव है, direction is a continue function, यह सभी को मालूम है, अगर आप direction दे रहो तो वो continue में होना थाई, ठीक है, ऐसा नहीं कि आप उसको आज direction दिये कि ऐसा ऐसा work करना है, उसके बाद आप कर चलेगा है, तो वो तो उसी way पे काम करेगा ना, वो अपना work change नहीं करेगा, एक बर जो सिखा दोगे वही च अगर इसको continue process में करें, दो दिन हमने उसको ऐसे बताया work करना, तीसे दिन हो सकता हमको और कुछ आडिया है, हो सकता ना, उसको ऐसे बताया है, जो फोर आवर्स में काम हो रहा था हो सकता है, वो वन वार्स में हो जाए, तो यह सारा कि जो process है कैसा होना थी है, continue process होना थी, clear उसके बार, direction is a function of management at all level, read करो इस point को, first point में लिखा है, direction goes with work as long as the work is in progress, the direction has to continue, यानि कि जो direction है, वो कैसा होना थी, continue होना थी है, long time के लिए, क्योंकि work अगर progress करेगी, सब करेगी जब आब उसको long time के लिए direct करोगे, कोई भी चीज़ो, अभी भी आज हम अगर class 12 में, रोज नए नए आइडल अगर करते हैं, हम search करें अपने ही book में, तो हमारा जो progress है वो increase ही होगा, लेकिन उसी चीज़ को आज हम बस पढ़ दे रहें, उसकल छोड़ देगे, continue नहीं रख रहें पढ़ना, अपनी class भी continue नहीं कर रहें, तो कैसा होगा, भूल जाएंगे न, one month भी पढ़ोगे, तूसरे month से छोड़ दिया रहें, हमने तो पूरा पढ़ दिया, जब तक आप उसको continue प्रोसेस में रखोगे, नहीं होगा, next में क्या बोल है, कि every level से है, वो कोई भी लेवल, at all level of management, at higher level, high level, direction is required, होता है, direction के लिए जर्वत पढ़ता ही है, कोई भी person ऐसा नहीं है, अगर manager है, तो हो सकता है, कोई भी direction की, कोई भी हो, हम लोग भी हो, तो पढ़ेगी ना, जो हमारे है, वो हमको audience ने, कहीं ने, कहीं से जरुवत पढ़े गई, लेकिन हो सकता है, उसको guideline उसके घार से भी मिल सकता है, जरूरी नहीं, अपने office के ही लेवल में, वो बात करें, किसी और से भी ले सकता है direction की, अपने business को मुझे कैसे follow करना है, हो सकता है, किसी दूसरे expert से ले सकता है, क्या होता direction, हम बाहर कहीं जाते हैं long drive में, हमको direction वाना दिया रहता है, कि इधर जाना है left जाना, जाना, राइट जाना, वो arrow की तुरू हम से ले जाते हैं कि नहीं, वो सीख देता है, ठीक है, क्या होता direction में, सही दीसा बताना, guidelines क्या होता है, आप गलत रहा पे ना जाओ करके पहले ही guide कर दिया जाता है, रोड में जो इतने arrow बनाए जाते हैं कि इतने kilometer यह सारा किस क्यों बताए रहता है, तो हार को एकदम निकल नहीं जाएगा सीधा, तुम गूगल अंटी से पूछे होगा, मैंने वो नहीं बोला, मैंने टेक्निकल नहीं बोला कि आप लोग उसमें, मैंने क्या बोला, रोड पे जो arrow बने होते हैं, वो तो गलत नहीं होता ना, तो वो डारेक्शन भी हमको वही बता रहे कि आप ऐसे नहीं जाके ऐसे जोगे, तो यह डारेक्शन का मतलब ही होई है कि सामने अले को सही दिसा देना, मतलब गाइड लाइन्स देना, चाहिए वो किसी वे पे भी हो, इसलिए आप बोला है, लो लेबल डारेक्शन इस रिक डारेक्शन इस अन इसक्टियों सूपर वीजन एंड लीडर्शी, क्या होता इस मेनिंग को रेड करो और मुझे बताओ, पॉइंट नंबर थार्ड, क्या हुआ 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 है हुआ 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 है कि मैं था बचार्ड में क्या बताए कि ऑ बताओ क्या वपधार्ड मेंृर्ण का ने ृइक्व धार इनगे डारिक्शन को सीख बताता है कि यहां पर्षंट की अपनी कॉलिटी होती है कोई अच्छा प्ले करता होगा कोई बहुत सारा बात करता होगा वह आहीं निरी है अगर बिजनेस में मैंजर है तो ऐसी मैंजर नहीं बन गया है हो सकता उसके में quality होगी knowledge होगी उसकी personality एच्छी होगी तब जाके वह सामने अले को डारेक्शन दे सकता है नहीं हो अगर आप उस लेवल में हो तब वो आपकी बात सुनेगा इंक्लूडेड इन दा फॉंक्शान ऑफ डारेक्शन दा अब्जेक्टि ओफ इंटर्प्राइज एंड एस्यो थ्रोग कॉंपनेट्स सूपर्वाइजर यानि की सूपर्वाइज कोन करेगा या तो डारेक् इंडेजवर्वाइज पॉर्पॉइंट फोड़ो चलो जनेंजे होताएगा जल्दी फॉर्पॉइंट दोनों का क्या नाव है अलताथ अभी सेख अभी सेख मित्रा क्या है अभी सेख बहुत सारे अभी सेख हो गया ना क्यांक। झाल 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 कि आपको इसे करने तो क्या करेगा को नहीं करेगा तो वहीं चीज़ बताएं कि आप उनको डारेक्शन दो और वर्कराओं ठीके सौल होगे तो और हार एक मेंबर भी बदलाब वहीं परसान उनको आपको ऐसे ऐसे करना हैं छल यसका बताओ मुझे क्या होता है कि अधिवेटिंग लिंक का मतलब डारेक्शन ऐसा देना कि किसी को हाट मतलब किसी को तकलीफ नहीं कि आप उसको बोल रहे हैं वहाँ चड़ और पुछ जाय से तोड़ी होगा वह डारेक्शन भी सही देना जलत नहीं देना किसी को भी मतलब वह उसके लेबल में होना से ठीक है क्या बताई मैं हार एक पर्सन की अपनी एक्टिविटीज होती है जैसे मालों किसी वो कुछ आता है तो हम उसको दूसरा काम नहीं देंगे असरा क्या होता है बताओ इसका मेनिंग क्या हुआ थिखेगा बताओ जल्दी अच्टिविटीग यह क्या हुआ लिका आटाओ जल्दी अश्छाप्साइव लिक्ताओ अजल्दी अव्य विच्जिव का यहँ अटाओ जल्दी अच्टिव लखेट अच्टिव सूच्टिविटीज मैं शूच्टटिवा थार्टर्स ayam क्या होगा थे पड़ते नहीं गर में जाकर अप्सुलों लगता इप्लों किसी थे पॉइंट इसलें नहीं करते हो इत्ते रींसे क्या करों पहला जाओ जाओ को रुगागिए यह वाटिव क्या नहीं हों से अलोय है झाल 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 करहा धुर्ण बताओ जल्दी, next is related to performance, ये तो बताई सक्टाओ। किसे related है, पर्फॉर्मेंस है, कैसे पर्फॉर्मेंस से related है, जैसे, जैसे training development हमने किया है ना, अब वो training holder जो रहेगा, कैसे perform करेगा, अजर वो trained है, अच्छा, perform कैसे करेगा, अच्छे से direction देगा ना, बताईगा सामने आले को कि हा, ऐसा ऐसा काम करोगी, ऐसा काम करेगा, किудुर्मेंस है, बताईगा सामने आले को किसे ट्रहाँ जरुर्मेंस है, जैसे हम गळ मुखवज जला जा। भीए, तो वो रहे उनाता ओना, बताफ। मैंसा करेगा सामे तरी काम करेगा, आले इजर वो, ंब रहें हैं, आले जजर उनाता को वो, बताईब कैना रहा झाल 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 झाल